हेलो एवरीवन, आज हम लोग एमएससी ऑर्गेनिक Chemistry में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट स्टार्ट करेंगे, that is called pericyclic reaction. ये pericyclic reaction क्या होती है, इनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ये कितने टाइप की होती है और जो pericyclic reaction है ये और टाइप के रिएक्शन से किस प्रकार डिफरेंट होती है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं pericyclic reaction. तो, तो pericyclic reaction ऐसी रिएक्शन होती है जिसमें ना तो कोई इंटरमीडिएट इन्वॉल्व होता है और जिसमें क्या होता है concerted shift of electron. Concerted shift of electrons का मतलब क्या हुआ कि रिएक्टेंट में क्या होगा, बॉन्ड फॉर्मेशन और बॉन्ड ब्रेकिंग साइमल्टेनियसली यानी एक साथ होगा। ठीक है, जैसे देखो एग्जांपल दिया हमने, ये हमने वन कॉमा थ्री ब्यूटाडाइन दिया और ये दिया एथीन। देखो इसमें हो क्या रहा है, थोड़ा ध्यान देना कि इसमें जो पाई बॉन्ड है वो यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया, ठीक है, ये वाला पाई बॉन्ड यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया और ये वाला पाई बॉन्ड यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया। ठीक है, जिससे क्या बन गया, एक ट्रांजिशन स्टेट बन गई। और ट्रांजिशन स्टेट कैसी है, साइक्लिक है, इसलिए pericyclic reaction का मतलब, pericyclic reaction में जो पेरिसाइक्लिक वर्ड है उसका मतलब क्या होता है, सर्कल यानी साइकिल टाइप की। ठीक है, तो जो भी इस टाइप की रिएक्शन होंगी उसमें एक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, वो भी साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी। ठीक है, अब इस टाइप की रिएक्शन जो भी होती है उसमें क्या होता है, ना तो किसी सॉल्वेंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, ना ही किसी रिएजेंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मैंने एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा है, देखो होता क्या है, रिएक्टेंट होता है, रिएक्टेंट के अंदर सबस्ट्रेट होता है, सबस्ट्रेट में क्या होता है, जिसमें अटैक होता है वो सबस्ट्रेट होता है और जो अटैक करता है वो क्या होता है, रिएजेंट होता है। ठीक है, जब सबस्ट्रेट और रिएजेंट आपस में नज़दीक आते हैं तो वो क्या बनाते हैं, बीच में एक इंटरमीडिएट बनाते हैं। ठीक है, इंटरमीडिएट क्या करेगा, फिर डिकम्पोज होकर प्रोडक्ट फॉर्मेशन करता है। तो इस टाइप की रिएक्शन आज तक हमने छोटी छोटी क्लासों में पढ़ी होती है। ठीक है, जैसे अब यहाँ पर जो भी pericyclic reaction होगी वो उसमें क्या होगा, ना तो किसी रिएजेंट की जरूरत पड़ेगी, ना तो इंटरमीडिएट की जरूरत पड़ेगी, ना ही किसी सॉल्वेंट की जरूरत पड़ेगी। तो ये रिएक्शन कैसे होंगी फिर, तो pericyclic reaction कैसे होंगी, pericyclic reaction होंगी कंसर्टेड शिफ्ट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, मतलब बॉन्ड फॉर्मेशन और बॉन्ड बॉन्ड ब्रेकिंग साइमल्टेनियसली होगी और ना ही इसमें किसी सॉल्वेंट की जरूरत पड़ेगी, ना ही किसी रिएजेंट की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, और इसमें सिर्फ हमको ये जो रिएक्शन होती है वो फोटोकेमिकल कंडीशन में और थर्मल कंडीशन में हो जाती है। तो देखो जब हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे तो ये इजीली हमको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, देखो जो भी pericyclic reactions होती हैं उसमें क्या होता है, concerted shift of electron through cyclic transition state. अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दिखाया इसमें, इसमें देख सकते हो कि ये बॉन्ड यहाँ क्या हो रहा है, ये, ये बॉन्ड ब्रेकिंग हो रहा है, ठीक है, ये वाला बॉन्ड यहाँ से यहाँ जा रहा है और ये वाला बॉन्ड यहाँ से शिफ्ट हो रहा है सिर्फ। ठीक है, तो इससे क्या होगा, साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बन जा रही है। और pericyclic reaction takes place under thermal and photochemical condition. तो इसमें किसी ना किसी सॉल्वेंट की जरूरत पड़ती है, मैंने जैसे बोला, ना ही किसी रिएजेंट की जरूरत पड़ेगी। ये कैसे हो जाएगी फिर, ये थर्मल कंडीशन में और फोटोकेमिकल कंडीशन में हो जाएगी। ठीक है, अब ये थर्मल कंडीशन में कब होगी, फोटोकेमिकल कंडीशन में कब होगी, वो डिपेंड करता है कंडीशन पर। जब हम लोग इसको डिस्कस करेंगे वन बाय वन तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा।
ठीक है। These reaction do not involve any intermediate. आपने जो भी रिएक्शन पढ़ी होगी उसमें देखा होगा कहीं पर इंटरमीडिएट बनता है, जैसे हमारा कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनता है, कार्बो एनायन बनता है, फ्री रेडिकल बन जाता है, कार्बिन बन जाता है, नाइट्रिन बन जाता है, ठीक है। तो जो भी रिएक्शन होती है इंटरमीडिएट के थ्रू होती है, पर जो pericyclic रिएक्शन होगी उसमें कोई इंटरमीडिएट फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है, इंटरमीडिएट नहीं बनता है, उसमें सिर्फ ट्रांजिशन स्टेट बनती है, वो भी साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट बनेगी, ठीक है। These reactions are stereo specific, ये हो गया। These reaction do not require any reagent, जो मैं पहले बोल रहा था कि इन रिएक्शन में क्या होगा, किसी भी रीजेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जो ये रिएक्शन होती है pericyclic रिएक्शन वो होती है, और जो ये रिएक्शन होती है pericyclic रिएक्शन वो फोर टाइप की होती है। Number one electrocyclic reaction, number two cycloaddition reaction, जो थर्ड रिएक्शन होती है वो होती है सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शन, और जो फोर्थ रिएक्शन होती है वो होती है ग्रुप ट्रांसफर रिएक्शन, ठीक हो गया। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, ये चार टाइप की जो रिएक्शन मैंने अभी बताया उनको वन बाय वन इनका इंट्रोडक्शन पढ़ने वाले हैं, फिर उनको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। तो देखो इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिएक्शन क्या होती है, ठीक है। Electrocyclic reaction it is an intramolecular reaction, याद रखना इंट्रामोलिकुलर, ठीक है, एक ही मॉलिक्यूल के अंदर हो जाएगी। In reaction in which a new sigma bond is formed between the end of conjugated pi system. इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये कंजुगेटेड पाई सिस्टम है, double single double single double, ठीक है, ये कंजुगेटेड है, ये इसके किनारे, एंड मतलब किनारे, ये क्या हो रहा है, ये कंजुगेटेड पाई सिस्टम है, इनके यहाँ पर भी ये इंड है, ये भी इंड है, तो यहाँ पर क्या कर रहा है, एक सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। In electrocyclic reaction product contain one less pi bond than reactant, इतना याद रखना। अब देखो इसमें क्या होगा, ये बॉन्ड यहाँ चले गया, ये वाला बॉन्ड यहाँ चले गया और ये वाला बॉन्ड यहाँ चले गया इसके बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ये वाला पाई बॉन्ड यहाँ पर और ये वाला पाई बॉन्ड यहाँ पर, जो ये वाला पाई बॉन्ड था उसने क्या कर दिया, sigma formation, sigma bond, new sigma bond formation कर दिया, ठीक है। अब इसमें देखो कितने पाई बॉन्ड है, थ्री, वन टू थ्री, इसमें कितने हैं, वन टू। तो जो भी इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिएक्शन होगी उसमें जब रिएक्शन में जो प्रोडक्ट फॉर्मेशन होगा, ठीक है, प्रोडक्ट फॉर्मेशन में क्या होगा, यहाँ पर जो रिएक्टेंट में अगर हम इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिंग क्लोजिंग की बात करें तब जितने हमारे पास रिएक्टेंट में पाई बॉन्ड होंगे उससे एक पाई बॉन्ड यहाँ पर कम होता है, ये होती है इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिएक्शन की पहचान, ठीक है। ऐसे ही नंबर टू है साइक्लो एडिशन रिएक्शन। अब देखो अभी तक हमने क्या देखा कि जो इलेक्ट्रोसाइक्लिक रिएक्शन है वो क्या होती है, इंट्रामोलिकुलर होती है। इंट्रामोलिकुलर मतलब एक ही मॉलिक्यूल में हो रही थी, आपने देखा ऊपर ये पूरा पूरा एक ही मॉलिक्यूल है, ठीक है, इसी में साइक्लिक इलेक्ट्रॉन का शिफ्ट हो रहा है। अब साइक्लो एडिशन ये इंट्रामोलिकुलर होती है, इतना याद रखना, इंट्रामोलिकुलर, ठीक है। अब इसमें कैसे पहचान सकते हो, in cycloaddition reaction two different pi bond containing, एक ये पाई बॉन्ड कंटेनिंग कंपाउंड है, ठीक है, react to form a cyclic compound. और ये देखो ये वन कोमा थ्री ब्यूटाडाइन है और ये क्या एथिन है। इन्होंने क्या करा, इन्होंने रिएक्ट किया तो एक साइक्लिक कंपाउंड फॉर्मेशन कर दिया, एक साइक्लिक कंपाउंड फॉर्मेशन कर दिया। अब इसमें क्या होता है कि इस रिएक्ट, देखो दो रिएक्टेंट है, ये भी रिएक्टेंट है, इसमें दो पाई बॉन्ड है, इसमें एक पाई बॉन्ड है, ठीक है। इसमें क्या गया, both the reactant loss a pi bond, इसमें दो में से एक ही पाई बॉन्ड बच गया और इसमें एक ही था तो एक भी पाई बॉन्ड नहीं बचा अब, ठीक है। तो याद रखना कि जो भी रिएक्टेंट होंगे उसमें से एक पाई बॉन्ड लॉस होता है और दो नए सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन होते हैं। कंटेंट टू एक ये वाला फॉर्मेशन हो गया, इसके बीच में एक ये वाला हो गया, ठीक है। अब थर्ड जो होती है वो होती है सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शन। तो सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शन में क्या होता है, सिग्मा का मतलब क्या, सिग्मा बॉन्ड का मूवमेंट होता है, ठीक है। अच्छे से आपको तब समझ में आएगा जब हम इनको, हम इनको पूरा डीपली डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर तो सिर्फ इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं। In these reaction a sigma bond is broken in reactant and new sigma bond is form in product, number of pi bond do not change. इसमें देखो होता क्या है, आप इस, इसको देखो, नंबर एक तो ये कंजुगेटेड सिस्टम नहीं होता है, ठीक है, कंजुगेटेड, पूरा कंजुगेटेड सिस्टम नहीं होगा। तो इसमें क्या हुआ कि जो ये वाला पाई बॉन्ड है, ये वाला, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक किया हमने, ठीक है, ये वाला पाई बॉन्ड ब्रेक किया तो ये यहाँ चले गया और ये बॉन्ड यहाँ चले गया और ये वाला बॉन्ड यहाँ चले गया। तो यहाँ पर कितने पाई बॉन्ड है, कितने पाई बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड, और यहाँ पर भी दो पाई बॉन्ड। तो पाई बॉन्ड कोई चेंज नहीं होगा। तो जो सिर्फ ये सिग्मा बॉन्ड था ओल्ड वाला, ये, ये नया बन जाएगा इधर को, ठीक है। तो ये होगी सिग्मा ट्रॉपिक रिएक्शन। और जो फोर्थ रिएक्शन होती है वो क्या होती है, ग्रुप, ग्रुप ट्रांसफर रिएक्शन, ठीक है। तो ये हो गया इनका छोटा सा इंट्रोडक्शन। अब हम लोग इनको वन बाय वन डिस्कस करेंगे।